हेलो अस्सलाम वालेकुम everyone. I hope everyone is doing good. सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, भले चंगे होंगे और अपनी अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। I am back with another video, another vlog by Anaya Umair. So video start होने से पहले do subscribe to my channel और अपने फ्रेंड्स एंड family के साथ शेयर कर दें। और आज की video में मैं आपसे कुछ जो है समर 2023 के लिए जो है skin care tips आपसे शेयर करना जा रही हूँ। उसके अलावा गिव अवे के विनर्स भी हैं और नेक्स्ट गिव अवे भी अनाउंस करने जा रही हूँ। So stay tune with the video. Video से को एंड तक देखिएगा। क्वेश्चंस के आंसर instgram inbox पे जाके आपने मुझे करने हैं। यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आप कोई भी video से रिलेटेड क्यूरी कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और जो मैं स्किन केयर की टिप्स समर के लिए देने लगी हूँ, अगर उससे बेहतर या आपको कोई और अच्छी समर से रिलेटेड स्किन केयर की टिप्स पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बट video ज़रूर अपने फ्रेंड्स एंड family के साथ शेयर कीजिएगा। Let's begin with the video. Video देखें और फिर मैं उसके साथ साथ आपके साथ कुछ summer skin care tips भी शेयर करती हूँ। तो ये अनाया के राइजिंग पाकिस्तान के कुछ B T B T S हैं जो कि मैंने रिकॉर्ड किए थे उस दिन और मैंने आपसे शेयर नहीं किए। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का शो गया। मैंने आपसे कहा था कि यूट्यूब पे आ जाएगा, उस वो आ चुका है शो। उसका लिंक जो है ना इस video के डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूँगी, ज़रूर जाके देख देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा अनाया का सेगमेंट देखने में। और जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, go subscribe to my channel ताकि मेरी जो है video और आ, सब बहुत सारे लोगों तक पहुंचे, गिव अवे का सिलसिला भी बढ़ता रहे, हमारी family भी ग्रो करे और जो है बहुत सारी चीज़ें जो मैंने इस चैनल से रिलेटेड ड्रीम की हुई हैं वो भी my dream can come true. और ये सेम डे के क्लिप हैं जो कि मैं आके फिर नाश्ता बनाया था। सुबह टाइम नहीं होता इतना अर्ली आपको स्टूडियो पहुंचना होता है, तो फटाफट जो है मैं बस रेडी होकर चाय पी के निकल गए थे हम लोग। और फिर आके मैंने ये सलामी ली थी, इसको ना थोड़ा सा मैपल सिरप लेके उसको मैंने थोड़ा हल्का सा गर्म किया, हल्का सा वो स्लाइटली कैरामलाइज्ड होने लगा तो मैंने उसमें सलामी को सौते किया और एक ब्राउन ब्रेड का स्लाइस लिया और उसके ऊपर ये रख के मैं मज़े से इंजॉय करूँगी। And I can't tell you ये कितने मज़े का यमी स्क्रमी लगता है। और जो भी सीजनल फ्रूट्स अवेलेबल होते हैं, मेरे हमेशा से आदत है मैं एक बाउल बना के अपने फ्रिज में रख देती हूँ। लाइक आजकल वाटरमेलन सीज़न में है और मेरे बच्चों को पसंद भी बहुत है, तो यहाँ पे मैं वाटरमेलन कट फ्रिज में रख दूँगी। तो मैं बच्चों को हमेशा प्रेफरेंस करती हूँ हेल्दी स्नैक्स देने की। So it's a healthy option कि वो फ्रूट्स खाएँ इंस्टेड ऑफ चॉकलेट्स। और जो है बेकरी आइटम्स, मेरे घर में बहुत लिमिटेड बेकरी आइटम्स आते हैं, बहुत ही कम जो है चॉकलेट आती हैं। सो uh, मैंने यहाँ पे ये फ्रूट कट करूँगी, इसको फ्रिज में रख दूँगी। इसके बाद मैं अपना जो है ये by the way next day के क्लिप है, सेम डे के नहीं, क्योंकि मैं सेम डे के क्लिप आपसे ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। तो ये बस राइजिंग पाकिस्तान के बीटीएस रह गए थे, वो शेयर करना रह गए हैं। और ये बाकी जितनी भी video देख रहे हैं it's of today morning, आज की मॉर्निंग की video है जो कि मैंने सारी रिकॉर्ड की और आपसे शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैं थोड़ा सा चिकन टिक्का जो है मैरिनेट करने लगी हूँ। सिंपल सी मैरिनेशन है इसकी। इसमें मैं जो हूँ गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, भुना कुटा ज़ीरा डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून स्पून। उसके अलावा लाल मिर्चों का पाउडर जाएगा हाफ़ टी स्पून या one four teaspoon according to your taste ले सकते हैं। Black pepper powder one four teaspoon, tandoori मसाले का हाफ पैकेट और चिकन टिक्का मसाला टू टेबल स्पून। उसके साथ में सोया सॉस विनेगर और चिली सॉस जो होता है उसके दो दो टेबल स्पून इसमें डालूंगी। हाफ कप योगर्ट में इन तमाम चीज़ों के साथ इसका मैं मिक्सचर बना लूँगी। आप चाहें तो विनर की जगह, विनेगर की जगह आप लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। और here comes the question number one. Question number one ये है कि मैंने अपनी लास्ट प्रीवियस video में, last वीक की जो वीडियोस है उसमें एक video में अपना एक बहुत ही लाइफ टाइम जर्नी का जिक्र किया था। आपने बताना है कि उस जर्नी में मैंने एक स्पेसिफिक आपको पार्ट शेयर किया था, that was the best part, मतलब पूरा ही जर्नी वो ऑब्वियसली बहुत अच्छा था, बट उसमें मैंने एक स्पेसिफिक इंसिडेंट शेयर किया था कि मुझे उसको ले के या रिसीव करके उस चीज़ को बहुत खुशी हुई, तो वो क्या चीज़ थी। और दूसरा जो है how many days वो मतलब कितने दिन जो है मैंने उस ट्रैवल में जो है वो वहाँ पे गुजारे, जो भी था आप वो video देखेंगे जाके तो फिर आपको पता लगेगा वो क्या था। तो प्रीवियस वीक की वीक की ही video है जिसमें ये सारे के सारे आंसर्स हैं। Go check out my previous week video and you will get all the answers. So यहाँ पे मैंने जो है एट हंड्रेड ग्राम्स के करीब चिकन लिया था, दही में वो तमाम मसाले अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं और अब मैं इसको जो है मिक्स करके ओवरनाइट या जब भी मैंने इसको बनाना होगा बस मैरिनेट करके रख दिया। आज तो मैंने वैसे भिंडी गोश्त बनाया है तो we will probably have that. इसको मैं एक, एक से दो दिन बाद बनाऊंगी। भिंडी गोश्त बनाने के लिए मैंने जो है गोश्त में सारे जो है मसाले डाले थे। मटन लिया था मैंने हाफ तकरीबन 500 ग्राम्स के करीब, उसमें मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट, टमाटर का पेस्ट, जो अनियन होती है दो मीडियम साइज़ की उसको चॉप करके डाल दिया था। उसके बाद उसमें डेढ़ कप पानी ऐड किया, नमक, हल्दी, धनिया, ये तमाम चीज़ें मसाले डाल के उसको मैंने प्रेशर में कुक होने के लिए रख दिया था। दो से तीन जो है विसल्स बजेंगी, मतलब टेन, टेन मिनट्स हार्डली मैंने उसको प्रेशर दिया है प्रेशर कुकर में। और यहाँ पे मैंने भिंडी को बिल्कुल जो है ना छोटे स्लाइसेस में काट लिया और इसको मैं हल्का सा ऑयल में डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर रही हूँ ताकि इसमें जो वो एक लेस आता है ना भिंडी में वो ख़त्म हो जाए और अच्छी क्रिस्पी सी इसकी जो है ना वो फ्लेवर आए। भिंडी को इस तरह से फ्राई करना है आपने, गोश्त को अलग से बना लेना है, नॉर्मल मसाले डाल के जैसे आप गोश्त बनाते हैं उसको। अब मैंने भून लूँगी अच्छी तरह, जब उसका पानी ड्राई हो जाएगा फिर नेक्स्ट स्टेप आप देखेंगे। Here comes question number two कि मेरे एक अनाया से डिस्कशन हो रही थी एक पेपर के बारे में, तो आपने मुझे ये बताना है कि अनाया ने उस पेपर में कितने मार्क्स लिए हैं। एक पेपर था, सब्जेक्ट का नाम बताना है और उसमें कितने मार्क्स थे, कितने में से, वो आपने मुझे बताना है। ये देखिए मैंने जो है प्रेशर कुकर में गोश्त को प्रेशर दे लिया था, गोश्त गल चुका है, भिंडी हमारी ऑलरेडी फ्राई हो हुई है, तो इसको अनदर फोर टू फाइव मिनट्स लगेंगे बिल्कुल जो है ना भिंडी को कुक होने में। अब बस आपने यही करना है, इसको डालना है, हल्का सा मिक्स करना है और इसको जो है लिड लगा के इसको दम होने रख देना है अंटिल ये अपना ऑयल रिलीज़ कर दे। वो निशानी होती है कि आपका खाना जो है प्रॉपरली भून गया। और एंड में हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। और here comes the question number three. Question number three ये है कि मैंने आपको आज ही की वीडियो में ये मैं क्लू दे देती हूँ, एक डी आई वाई शेयर किया है। जब मेरी स्किन जो है बहुत ही डिहाइड्रेटेड होती है तो मैं वो डी आई वाई करती हूँ, आपने मुझे वो डी आई वाई बताना है। और खाना वाना क्योंकि हुआ ये था कि सुबह उमैर जो है आज अरज़ान का पेपर लेट था तो अरज़ान ने लेट जाना था, तो अनाया को मैंने सुबह ब्रेकफास्ट दे के भेज दिया था और अरज़ान जो है फिर बाद में जाना था, उसने नाइन थर्टी नहीं सॉरी टेन फिफ्टीन के करीब जाना था, टेन फोर्टी फाइव पे उसका पेपर था। सो उमैर का, मेरा और अरज़ान का नाश्ता ड्यू था, तो यहाँ पे मैंने आज सोचा कि उमैर थोड़ा लेट जा रहे हैं, मेरे पास थोड़ा टाइम भी है, भाग दौड़ तो मेरी आजकल बहुत लगी हुई होती है, इसी भाग दौड़ के बीच में मुझे काम करने हैं, सारे मैनेज करने हैं। सो यहाँ पे मैंने टोमेटोज़ लिए, उनको इसका स्लाइस में काट लिया, फ्राई पैन में डाला, थोड़ा सा ऑयल डाल के उनको सौते कर लूँगी, थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो फिर मैं इसका नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी आपने क्या करना है। Here comes the winner number one. Winner number one is Najma Khan. आप जो भी हैं, कहीं से भी हैं, मुझे अपनी जो है डिटेल्स शेयर कर दें, इंस्टाग्राम पे जाके इनबॉक्स कर दें ताकि मैं आपको जो है आपका गिव अवे भिजवा सकूं। तो यहाँ पे मैंने ऑमलेट का जो है तीन से चार अंडे जितना भी आपने ऑमलेट बनाना है रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो ले लें। उसमें मैंने अनियन डाल दिया, हरी मिर्च चॉप करके डाल दी हैं, ऑरिगानो डाला है, थोड़ा सा नमक डाला हुआ है, कुटी लाल मिर्च डाली है और सॉल्ट डाला है। और साथ में ये जो मैंने अनियन के वो सॉरी टोमेटो के स्लाइसेस को मैंने सौते किया था, हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, उसके ऊपर ये मैं चीज़ के स्लाइसेस रख रही हूँ। और उसके ऊपर जो मिक्सचर हमने ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ था आ, उसका आ, अंडों का वो डालूंगी और इसको मैं लिड लगा के कवर करके स्टीम में पकने दूंगी ताकि ये दोनों साइडों से अच्छी तरह और अंदर तक बिल्कुल जो है अंडा पक जाए। अंडे में से वो हल्का हल्का जूस जो निकल रहा होता है ना ऑमलेट में से स्पेशली मुझसे बिल्कुल भी नहीं खाया जाता, मुझे देख के उसको कुछ होता है। सो यहाँ पे ये रेडी हो जाएगा। उमैर की और अपने लिए मैंने ये बनाया, अरज़ान के लिए मैंने चीनी वाला पराठा पराठा बनाया। और उसके बाद जो है मुझे अगेन बच्चों को लेने निकलना था, वो चली गई और बाकी वापस आके मैंने बाकी की वीडियो वीडियो जो है वो रिकॉर्ड की है। अगेन जो रूल्स हैं इन आपने गिव अवे के मैं फिर यहाँ पर रिपीट कर देती हूँ। आपने क्या करना है, जितने भी क्वेश्चंस आज की वीडियो में हैं गौर से सुन रहे हैं, उनके आंसर्स जो हैं आपने मुझे इंस्टाग्राम के इनबॉक्स में जाके उसके आंसर्स करने हैं। यहाँ पे हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है, भिंडी गोश्त भी तैयार हो चुका था। उसकी गार्निशिंग मैं आपको आके दिखाती हूँ। बहुत सिंपल सी गार्निशिंग है, बहुत ही मज़े के भिंडी गोश्त बनता है। हाथ की रोटी के साथ, चपाती के साथ आप खाएं, you gonna love it. और यहाँ पे ऑमलेट प्रिपेयर हो गया है, इसको मैं अपसाइड डाउन करके इस तरह से प्लेट में निकालूँ। ये मेरा ऑमलेट है, जो पिछला प्रीवियस ऑमलेट था वो मैंने उमैर को बना के दे दिया था and he was having his breakfast. वो बहुत ही मज़े का यमी स्क्रमी लगा उमैर को भी। तो भिंडी के ऊपर मैं यहाँ एंड में लेमन, एक लेमन ले लिया, उसका जूस जो है वो इस तरह से जो है डाल दूँगी। निचोड़ के आपने लेमन को इस तरह से स्क्वीज़ करना है। लेमन जूस एक, एक या दो आप अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पसंद है लेमन का जूस या लेमन का फ्लेवर तो you can add, always go for more. थोड़ा सा हल्का सा चाट मसाला डालूंगी, हरा धनिया और हरी मिर्चें ऊपर से गार्निश करूँगी एंड that's it. यहाँ पे हमारा भिंडी गोश्त तैयार हो जाएगा।
सो, भिंडी गोश्त हमारा रेडी हो चुका था। क्वेश्चंस मैं आपसे काफ़ी सारे पूछ चुकी हूँ। Still one question is remaining जो कि अभी मैं वीडियो में आगे पूछूंगी। और अब मैं बात करती हूँ कि समर में जो है आपने अपनी स्किन का कैसे ख्याल रखना है। हमेशा मैं अपनी वीडियोस में कहती हूँ you should keep hydrated. तकरीबन आठ से दस ग्लास पानी के आपको डेली इंटेक करनी होती है। अगर इवन आप भूल जाते हैं कि आपने पानी पिया नहीं पिया, उठ के जाना, सुस्ती होती है किचन में, तो इस तरह से एक वाटर बॉटल अपने पास रख लें। ये बॉटल मेरे पास हर जगह हर वक्त होती है मेरी। बच्चों को पिक करने जा रही हूँ, घर से बाहर जा रही हूँ, ग्रॉसरी करने जा रही हूँ, wherever I am going I keep water bottle with me. So मुझे हमेशा याद रहता है कि मैंने पानी पीना, इसी बात पे मैं पानी पी लेती हूँ। बिस्मिल्लाह। सो आपने समर्स में एटलीस्ट दो से तीन लीटर पानी ज़रूर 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 पीना है। ये आपके सिर्फ स्किन के लिए अच्छा नहीं है, बालों के लिए भी अच्छा है और आपको वेट लॉस जो करने की कोशिश कर रहे हैं लोग, जैसे कि मैं, उसमें भी बहुत हेल्प आउट करता है। जो बैड ऑक्सीडेंट्स होते हैं और जो आपकी बॉडी में एंजाइम्स होते हैं बैड, उनको जो है यूरिन के थ्रू पास आउट करता है। ज़्यादा पानी पिया करें। उसके अलावा समर्स में अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला ने हर सीज़न के फ्रूट्स बनाए और उसके अपने बेनिफिट्स रखे हैं। समर में जो सबसे बेस्ट फ्रूट आता है that is watermelon, melon, खरबूजा, गर्मा, डिफरेंट फॉर्म में, उसमें एट्टी परसेंट जो है वाटर कंटेंट होता है। वाटरमेलन रज के खाएं, बहुत एक्सपेंसिव फ्रूट भी नहीं होता ये कोई, इसको खाएं और इसको फेस पे भी लगाएं। फेस पे कैसे लगाना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। इसको हाइड्रेशन के लिए बहुत अच्छा है। आप जो है क्योंकि इसमें वाटर कंटेंट एटी परसेंट जो है वाटर कंटेंट होता है वाटरमेलन में, सो हैव इट डेली. इस तरह के जिसमें भी फ्रूट्स जो सारे खाएं, सबके अपने बेनिफिट्स होते हैं, बट स्पेसिफिकली समर में वाटरमेलन जितना अरसे है सीज़न में, try to eat as much as you can, क्योंकि मैं अभी खा चुकी हूँ, अदरवाइज ये मैं आपके सामने खाती। काला नमक डालें इस पर और मज़े का वाटरमेलन रेडी टू ईट। सुबह सुबह मैंने इसीलिए कट करके फ्रिज में रख देती हूँ, आपने भी पिछले क्लिप में देखा ही होगा। So here comes the last winner of my video. जो सेकंड विनर है मेरी गिव अवे की, दैट इज़ सिदरा सिदरा शेख। आप अपनी जो है डिटेल्स मुझसे जो है कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में नहीं, सॉरी, इंस्टाग्राम पे जाके शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपका गिव अवे भी, मैं पिछले गिव अवेज भी नहीं गए। आज मैंने इंस्टाग्राम की स्टोरी पे भी बताया था कि मैं I was extremely busy and extremely still busy with my kids exams, तो मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस वीकेंड पे सारे जो है ना इकट्ठे डिस्पैच करा दूंगी इस वीक के और last वीक के giveaway. So coming back to the topic, मैं I was telling you कि आपने समर्स में अपनी स्किन को कैसे जो है वो अच्छा ग्लोई और फ्रेश रखना है। एक तो पानी हो गया, हाइड्रेशन हो गया, फ्रूट्स को खाना है जितना जिस हद तक हो, हो सके फ्रेश वेजिटेबल्स एंड फ्रूट पे ज़ोर रखें। अपनी डाइट में जो है शुगर की जो इनटेक है उसको कट डाउन करें, शुगर कम लिया करें।
और जो है क्योंकि वैसे ही हेल्थ के लिए चीनी अच्छी नहीं है, तो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होते हैं जितने भी और इस तरह के जो फिजी ड्रिंक्स हैं उनको अवॉइड करें। आ, वो आपकी स्किन के लिए भी बैड है और आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए भी जो है वो अच्छे नहीं है। अच्छा, हमेशा मैं कहती हूँ वेयर सनस्क्रीन। तो जब भी आप इवन घर में हैं या घर से बाहर जा रहे हैं, समर स्किन केयर का तो मस्ट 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 पार्ट है ना कि आपने सनस्क्रीन अप्लाई करनी है। एस पी एफ थर्टी से फिफ्टी के दरमियान होना चाहिए आइडियली तो समर्स, क्योंकि यूवी रेस बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं समर्स में सन की, और बाहर जब आपका एक्सपोजर होता है सन से वो आपकी स्किन को डायरेक्टली बहुत जो है ना बैड इफ़ेक्ट्स आते हैं। मैं स्किन टैन को कैसे रिमूव करना है उस पर भी एक प्रॉपरली वीडियो बनाऊंगी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में। और मैं अपने दूसरा जो चैनल है आयशा उमैर उस पर भी जल्द वापस आ रही हूँ। So stay tune and watch my videos there. उधर मैं बहुत सारी जो है ना आपसे डी आई वाई रेमेडीज़ और स्किन केयर और हेयर केयर बहुत सारी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ इंशाल्लाह। जो है उसको भी मैं दोबारा से एक्टिव करती हूँ चैनल को। ओके, समर्स में जो है ना आपने जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है that should be water based. आपने बहुत थिक मॉइस्चराइज़र अपने स्किन पे नहीं अप्लाई करना है। थिक मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने से क्या होता है कि आपके जो क्लॉक पोर्स हैं उनको वो क्लॉक करता है, आपके पोर्स क्लॉक होना शुरू हो जाते हैं और उसकी वजह से फिर एक्नी, मेलिज्म और इस तरह का ब्रेकआउट होने के चांसेस होते हैं। तो आप कोई भी, मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में शेयर किया है, एक ये पॉन्ड्स का मैं यूज़ कर रही हूँ जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र है, ये बहुत अच्छा है। इसके अलावा न्यूट्रोजिना का हाइड्रा बूस्ट मॉइस्चराइज़र जो है जेल फॉर्म में वो बहुत अच्छा है। तो कोशिश करें समर्स में मॉइस्चराइजिंग तो करनी ही है आपने, but you should go for light weight moisturizer, जो जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र होते हैं या वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र होते हैं। समटाइम्स मेरी स्किन बहुत ही समर्स में भी ड्राई हो जाती है, तो मैं उसको एक्स्ट्रा हाइड्रेट करने के लिए कुछ होम रेमेडीज़ भी करती हूँ, जिसमें एक होम रेमेडी ये है कि जो दूध पे मलाई आती है ना, बस मैं उसको निकाल के फोर्क के से विस्क करती हूँ हल्का सा, मैं सिर्फ अपने फेस पे उसको अप्लाई कर लेती हूँ, खाली मलाई को कुछ भी नहीं करती। और पंद्रह बीस मिनट बाद में उसको थोड़ी सी स्मेल होती है उसकी मलाई की, बट कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो उसको टॉलरेट करके वो लगाती हूँ और मेरी स्किन उसके वॉश करने के बाद बहुत ही हाइड्रेट और प्लम्प हो जाती है। ये एक बहुत बेसिक सी डी आई वाई है जो अगर आपकी skin extra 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 dry है तो you can go for this remedy. Okay, उसके अलावा अगर बहुत ही ज़्यादा स्किन मेरी अगेन ड्राई होती है, ना भी हो इवन देन ऑल्दो मैं ये ज़रूर यूज़ करती करती हूँ इस तरह के शीट मास्क वंस और ट्वाइस अ वीक, रात को सोने से पहले या दिन में किसी भी टाइम। बेस्ट टाइम है कि आप रात को सोने से पहले इसको यूज़ कर लें ताकि जो इसके अंदर सीरम है वो आपकी स्किन में प्रॉपरली एब्जॉर्ब और ओवरनाइट वो वर्क करे। ये कुछ ये कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा आपने वीक में स्किन को एक दफ़ा एक्सफोलिएट ज़रूर करना है। एक्सफोलिएशन के लिए आप क्या कर सकते हैं, आ, कोई भी माइल्ड सा एक्सफोलिएट मार्केट से बाय कर लें। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि कौन से एक्सफोलिएटर्स मैं यूज़ कर रही हूँ, स्क्रब मैं यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल माइल्ड सा हल्का सा, एक से दो दफ़ा ज़रूर स्क्रब करें अपनी स्किन को। उसके अलावा अगर आप बाज़ार के स्क्रब नहीं यूज़ करना चाहते तो what you can do at home, जस्ट कॉफ़ी लें, बिल्कुल बारीक ग्रेनुअल्स वाली, बहुत मोटे ग्रेनुअल्स ना हो। इसमें जो चीनी होती है बारीक वाली चीनी वो ला डालें, एक चम्मच कॉफ़ी का लें, एक चम्मच चीनी का लें, इसको रोज़ वाटर या फिर कोकोनट ऑयल के साथ मिक्स करके एक पेस्ट सा बना लें और इससे जो है अपने फेस को, इवन हैंड्स को, फीट्स को आप स्क्रब कर सकते हैं। इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स होते हैं। कॉफ़ी जो है उसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, आपका जो एजिंग का प्रोसेस है उसको भी स्लो डाउन करती है। तो ये थी मेरी आज की video. Last question, here comes the last question, that is, मैंने लिखे हुए क्वेश्चंस, दैट इज़, मैं मैंने last वीक एक स्टोर पे विज़िट किया था और उधर से मैंने दो तीन स्किन केयर की प्रोडक्ट्स खरीदी थी। आपने मुझे स्टोर का नाम बताना है and you have to tell me कि मैंने कौन सी प्रोडक्ट्स खरीदी थी। तो यहाँ पे मैं करती हूँ अपनी आज की video end. Last last but not the least, giveaway से रिलेटेड एक और क्यूरी जो मुझे बार बार आती है वो ये है कि हमें लिंक बता दें video का या कुछ बता दें, या आपने शायद वो क्लिप ऐड नहीं किया। आ, एक दफ़ा मुझसे बाय मिस्टेक हो गया था कि एक क्लिप मिस हो गया था एक video से। Otherwise I make sure hundred and two percent कि जितने भी मैं क्वेश्चंस पूछ रही हूँ उनके आंसर्स ऑलरेडी मेरी प्रीवियस वीक वीक की वीडियोस में हों। तो इस वीक भी जितने भी मैंने क्वेश्चंस किए हैं उनके आंसर मेरी इसी last वीक की video में है। Video में आ, मैंने गिव अवे में गिफ्ट किया जा रहा है, वो मैं आपको सरप्राइज़ रखा हुआ है, कल की video में बताऊंगी। फॉर now आप जो है जाएं, क्वेश्चन करें मुझे इंस्टाग्राम inbox पे, फ्रेंड्स एंड family के साथ शेयर करें, ताकि जो है मैंने हमेशा कहती हूँ कि जैसे जैसे family ग्रो होगी मेरे गिव अवेज जो है उसी हिसाब से बढ़ते जाएंगे। सो अभी तो ये हाल है, यूट्यूब ने जो है ना वो आ, इमरान खान के साथ जो आजकल चल रहा है, हर बंदा उनकी पार्टी छोड़ के जा रहा है। यूट्यूब मेरे I don't know क्यों जो है सब्सक्राइबर कभी प्लस कर देता है एकदम से, फिर माइनस कर देता है, फिर प्लस करता है, फिर माइनस करता है। तो मेरे चैनल के साथ भी कुछ ऐसे ही चल रहा है। So anyways until next time अपना खूब सारा ख्याल रखें, take care of yourself और your loved ones. Question के आंसर कीजिएगा, गिव अवे में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें। See you next video, until next time अपना खूब सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, take care of yourself.